अरे भयंकर आग लग गई थी गाइस, यहाँ पर पूरी आग लग गई थी इधर। Hey guys, welcome back to the new vlog. So आज हम जाने वाले हैं decathlon एंड decathlon से मेरे भाई को कुछ शूज़ वगैरह देखने, उसको शूज़ एक पसंद आए थे, सो वो देखने एंड वो खरीद भी लेंगे अगर कुछ रहा तो, और मुझे भी थोड़ा बहुत कुछ खरीद लूंगा अगर रहा तो। सो, अभी बज रहे हैं टू थर्टी एंड अभी हम निकलेंगे। बाय the way बाहर धूप बहुत है और सैटरडे आज, और फटाफट से इस vlog को शुरू करते हैं और फटाफट से अभी चलते हैं। ज़्यादा शाहरुख नहीं बन रहा है ऐसे से
क्या ड्रामा कर रखा है?
भैया, सो चलो। सो गाइस अभी फ़िलहाल सीन ऐसा है ना, यहाँ से decathlon जाने में थर्टी मिनट्स लगता है एंड अभी फ़िलहाल निकलेंगे तो तीन बजे तक पहुँचेंगे, then return आने में भी टाइम लगेगा। अभी फ़िलहाल फटाफट से हम चलते हैं decathlon. सो गाइस अभी पता है सीन क्या हो गया कि हम decathlon जा ही रहे थे, तो मैंने रास्ते में जैसे ही चेक किया ऑनलाइन कि decathlon आज ओपन है या नहीं, तो भाई popat हो गया, क्लोज था decathlon. एंड उनको फिर कॉल किया, पूछा कि ओपन है या नहीं, तो वो बोले क्लोज़ है क्योंकि nashik में सैटरडे और संडे लॉकडाउन कर दिया गया है। और लोग तो बोल रहे हैं कि maharastra में बहुत कोविड के केस बढ़ गए, मतलब पचास हज़ार पूरे इंडिया में और तीस हज़ार maharastra में। कुछ तो झोल है भाई,
नहीं नहीं नहीं, नहीं साळुंखे, यहाँ कुछ तो गड़बड़ है, जरूर कोई ना कोई गड़बड़।
कुछ तो गड़बड़ है दया। हाँ तो आ, फिर उसके बाद अभी सोचा कि बाहर निकले ये तो थोड़ा बहुत कहीं पे घूम के आ जाओ। तो पिछली बार जब temple hill आया था तब आपको ठीक से पूरा दिखाया नहीं था, तो फिलहाल अभी मैं temple hill आया हूँ तो दिखाता हूँ अभी आपको temple hill. By the way इधर जो पूरा ये पूरा पीछे बर्न कर दिया गया है, जितने भी क्या हो गया था।
नहीं, फॉरेस्ट फायर हुआ था।
अच्छा, अरे भयंकर आग लग गई थी गाइस, यहाँ पर पूरी आग लग गई थी इधर कल, पता नहीं कब लगी, क्या हुआ। हम हम ज़्यादा आते हैं नहीं इधर, कभी कभार आते हैं। सो गाइस ये यहाँ से यहाँ से एंट्री है, ये पूरी सीढ़ियाँ है, यहाँ से ऊपर जाना है, ज़्यादा सीढ़ियाँ है नहीं, I think hundred होगी, हंड्रेड से ज़्यादा तो है नहीं। और by the way main gate अभी फ़िलहाल के बंद करके रखा है, साइड में एक छोटा गेट है उससे हम आए हैं। तो इतने दोपहर के टाइम पे कोई आता है नहीं। एंड सब लोग शाम को ही आते हैं और सैटरडे संडे को ना स्ट्रिक्ट लॉकडाउन कर दिया पुलिस वाले, लाठी चार्ज डायरेक्ट। कल मैं मंदिर के यहाँ जा रहा हूँ और इधर मतलब गाइस बच्चे वगैरह बच्चों वगैरह के लिए भी झूले वूले सब कुछ बहुत कुछ है खेलने वेलने के लिए। जो भी यहाँ पे बहुत लोग आते हैं गाइस, दूर दूर से लोग आते हैं। आप लोग भी यहाँ पे आ सकते हो, चिल मारने के लिए अच्छी जगह है। एंड गाइस यही है वो मंदिर एंड ये मंदिर है श्री खंडेराव महाराज का। और बाय the way बहुत अच्छा मतलब आर्किटेक्चर भी यहाँ पर बहुत अच्छा किया गया और sixty to seventy years old है I think ये मंदिर। और इधर ये देखो कितनी अच्छी ये बनाई हुई है बैल वगैरह बैल वगैरह एंड मतलब बहुत मानते हैं इसको भी। और आप जैसे कि ये गेट पर भी देख सकते हो, ये दो मतलब इनके पहरेदार है है ना, वो वो पहरेदार वगैरह हो गए। और गाइस यहाँ पे एक ये शिवलिंग है and Shivling by the way शिवलिंग तो हर जगह ही होती है। अगर हम मंदिर वगैरह में आए तो शिवलिंग को मतलब बहुत शुभ मानते हैं। और जब शाम के टाइम पे गाइस इधर मतलब ये लोग ना शिवलिंग के ऊपर मतलब पानी या दूध वगैरह दूध भी ऊपर वो एक मटकी में लगा देते हैं, जो कि बहुत अच्छी ग्रेट बात है। एंड फिलहाल ये घंटी भी देखो बहुत ऊपर है, तो बजाने की ट्राई है तो अभी बाद में ही करेंगे हम, आ, या कर ही लेता हूँ। बजा दी घंटी हमने। यही है खंडेराव महाराज की मूर्ति एंड बहुत ही अच्छी मूर्ति है देखने में वगैरह वगैरह, और सब कुछ अच्छे से डेकोरेशन भी की हुई है। तो सोचा है अभी इधर ही मत्था वगैरह टेक लेते हैं। Then इसके बाद हम फिलहाल नीचे जाएंगे, नीचे नहीं जाएंगे सनसेट पॉइंट पे जाएंगे। हाँ अभी मैं फिलहाल जल्दी से मत्था वगैरह टेक लेता हूँ। Then अभी फ़िलहाल यहाँ पर आ, साईं बाबा की भी मूर्ति है। अच्छा वो अज्जी है ना जो इधर मेंटेन करते हैं ना, तो उन लोगों ने ताला नहीं लगाया है। और ये देखो मूर्ति, बाय the way यहाँ से पूरा अच्छे से कैंप nashik सब कुछ दिखता है गाइस। मतलब बहुत टॉप पे है ना ये मंदिर, temple hill.
मतलब गाइस ये जितना भी temple hill है ना, पूरा ग्रीनरी से मतलब पूरा पेड़ पेड़ों से मतलब घिरा हुआ है। एंड बहुत ही अच्छी बात है, मतलब पूरा इकोसिस्टम एंड नेचर वेचर का पूरा इधर ख्याल रखा जाता है guys. Guys by the way यही है पूरा सनसेट पॉइंट एंड यहाँ पर दो अच्छी अच्छी मस्त मस्ती बड़ी बड़ी ये चिड़िया टाइप लगाई हुई है। यहाँ पर आके लोग बहुत फोटो फोटो वगैरह खिंचाते हैं एंड बैठ के सनसेट एंड सनराइज भी देखते हैं। सुबह जो आता है वो सनराइज देखते हैं, शाम को सनसेट देखते हैं। सीधी बात है गाइस। सो गाइस आपको खंडेराव महाराज की एक इंटरेस्टिंग कहानी बताता हूँ मैं आपको कि यहाँ की क्या मतलब हिस्ट्री है। इधर की हिस्ट्री है गाइस कि जो खंडेराव महाराज होते थे ना, वो हर रोज़ temple hill आते थे, मतलब इस hill पर आते थे अलग अलग भेस में। एंड वो जब यहाँ पर आते थे ना, वो मतलब जो लोग अनमेरिड होते थे ना, उनसे पानी मांगते थे पीने के लिए। सो uh, उनमें से ही जो जिनकी ये प्रॉपर्टी थी ना, तो वो अंकल uh, हर बार अलग हर बार मतलब उनको पानी देते थे uh, क्योंकि वो अनमेरिड थे। एंड then उसके बाद जब uh, वो अंकल एक दिन मतलब कहीं पर गए और उधर जाके उन्होंने देखा कि मतलब ये तो उसी बंदे की फ़ोटो है जो यहाँ पर मतलब पानी वगैरह मांगता है आके temple hill पर, है ना। तो then उन अंकल ने उधर गांववासियों से पूछा कि क्या बोलते हैं ये कौन है, तो वो लोग बोलते हैं कि ये तो हमारे महाराज है, खंडेराव महाराज, इनको तो हमको हम बहुत मानते हैं। सो then उसी कारण उन अंकल ने फिर अपनी पूरी प्रॉपर्टी मतलब खंडेराव महाराज के हक हक में कर दी और उन्होंने यहाँ पर फिर मंदिर बिल्ड कराया उनके ही नाम पर। सो that's why ये पूरा मंदिर अभी कैंप में बना हुआ है, कैंप में, एंड बहुत ही फेमस मंदिर है गाइस, है ना, और बहुत अच्छा है। एंड यहाँ पर लोग आते मस्त चिल वगैरह मारते। सो, यही कहानी मैंने इन शॉर्ट में बता दिया, और कुछ हुआ तो आप गूगल कर ही सकते हो। गाइस ये सारा बच्चों के लिए यहाँ पर खेलने के लिए सारे झूले वगैरह सब कुछ। और अभी पूरा temple hill मतलब एक्सप्लोर करके आ गए, घूम फिर के आ गए ऊपर से, एंड इसके बाद घर पे जाएंगे।
सो गाइस जैसे कि आपने देखा कि हमारा popat हो चुका है, तो हम decathlon नहीं जा पाए। decathlon मंडे को खुलेगा, सो मंडे को शायद मेरा भाई जाएगा, मैं तो नहीं जा पाऊँगा क्योंकि मैं जा रहा हूँ आउट ऑफ स्टेट। इसका भी vlog आएगा। और गाइस अभी फ़िलहाल मैं घर पे पहुँच चुका हूँ एंड यहीं पर इसी vlog को एंड करते हैं। सो I hope अगर आपको ये vlog किसी भी रीज़न से पसंद आए हो तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, सबको शेयर कर दो यार, भाई बहनों को, छोटे मोटों को, मतलब अड़ोसी पड़ोसी को, अंकल आंटियों को। And guys love you all, peace out, peace out.